हाई गैज मैंना सोनु है और आप देखे रहे हो ट्रू अब्डेट और अगर आप भी Amazon Prime वीडियो को Sign In करना चाहते हो अपने Android TV पे तो इस वीडियो का पूरा लाज तक देखते रहो तो गैज यहाँ पर देख सकते हो मैंने जैसी ओपन की यहाँ पर दो अप्सन मिल जाता है Sign In का और ब्राउज वीडियो का तो सबसे पहले आपको Sign In पर क्लिक करना है Sign In पर आप जैसी क्लिक करोगे यहाँ पर फिट से आपको दो अप्सन देखने को मिल जाता है QR Code और Web का तो आपको Web से भी बताने वाला हूँ और QR Code से भी बताने वाला हूँ मतलब दोनों ही तरीके से बताऊँगा किस तरीके से आप Sign In कर सकते हो अपने TV पर Amazon Prime Video को तो स्टाट करते हैं सबसे पहले वेब वाला ओप्सन देख लेते हैं किस तरीके से करना है तो इसके लिए आपको अपने फोन पर किसी भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है जिसका भी आप नॉर्मली यूज करते हैं और सर्च बार में हाँ पर टाइप करना है Prime Video और लास्ट वाली वीडियो पे एक कोश्चन आया था कि क्या हम Amazon Prime Video का सब्सक्रिप्शन यूज कर सकते हैं जो एटल हमें दे रहा मोबाइल एडिशन वाल अपनी टीवी पे तो इसका अंसर ना है गाज आप यूज नहीं कर सकते तो यहाँ पर जैसे कि अभी आप देख सकते हो हमने साइट ओपन कर लिया पहले नंबर पर यह साइट देखने को मिल जाती है Prime Video.com के नाम से जिसका इंटरफिस आपको कुशिस तरीके से देखने को मिलेगा जब आप इसे ओपन करते हो उसके बाद यहाँ पर कॉर्णर में एक option देखने को मिल जाता है Sign in का तो simple आपको sign in कर लेना है जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो आप यहाँ पर आपको अपना email address और password डाल देना है जिस भी email address से आपका account है Prime Video का तो यहाँ पर मैं enter कर लेता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो मैं एंटर कर लिया एंटर करने के बाद यहाँ पर sign in पर क्लिक करके sign in करना है को simple So guys जैसे कि देख सकते हो हमने यहाँ पर sign in कर लिया है बैक चलते हैं, तो देख सकते हो, यहाँ पर watch anywhere के नाम से एक option मिलता है, simply आपको इस पर click करना है, जैसी आप इस पर click करते हो, आपको यहाँ पर नीचे एक option देखने को मिलता है, gaming console के नाम से, game console, उसके उपर आपको वो link देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर जैसी के देख सकते हो blue color में link देखने मिल जाता है इसके उपर आप देखोगे तो यह link मिल रहा है sign in करने के लिए तो link पर आपको just click करना है जैसी आप link पर click करोगे यहाँ पर आपको अपना code एंटर करने को option देखने को मिल जाएगा अब यहाँ पर जो भी आपके टीव पर code दिख रहा है उसको यहाँ पर enter करना है और sign in करना है simple तो यह था गाई यह वाला तरीका यह काफी simple है आप इसका भी कर सकते हो इससे भी simple है QR code वाला उसको भी आप अगर चेक आउट करना चाहते हो तो देख लो आपके लिए helpful रहेगा future में तो यहाँ पर देख सकते हो हमने code एंटर कर दिया है code जैसी आप इसे एंटर करते हो यहाँ पर successful ही देख सकते हो यहाँ पर आ जाएगा जैसी अब successful हो जाता है आपकी TV में यहाँ पर यह लोड होना start हो जाएगा तो देख सकते हो Sonu के नाम से आचुका है यहाँ और यह जो एकाउंट है login हो चुका है तो काफी simple तरीका है कोई भी question आइस से related comment करके जरूर पूछेगा यहां तक वीडियो जो लोग देख रहे हैं आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आ रहा है तो चलिए अब करते नेक्स्ट वाला मैथट तो नेक्स्ट वाले मैथट के लिए आपको कुछ नहीं करना क्यूर कोड़ स्कैन करना जस्ट तो यहां पर फोन यूज कर रहा हूं यह है रियल मिगा और इसमें डिरेक्ली स्केनर का जो एप्लिकेशन है देखने को नहीं मिलता है इसके लिए आपको सेटिंग में चले जाना होगा सेटिंग में जाओगे तो यहां पर एकाउंट की नाम से एक उप्शन मिलता है सबसे पहले नमबर पर उस पर क्लिक करते हो तो यहां पर कॉर्णर में देख सकते हो ऊपर आपको यह उप्शन देखने को मिल जाएगा बाकि रेडिमी और भी किसी और कमपनी का यूज करोगो तो उसमें डिरेक्टली यह उप्शन देखने को मिल जाता है एप्लिकेशन में तो अभी आप यहां पर देख सकते हो हमने स्केनर ओपन कर लिया स्केनर ओपन हो जाने के बाद आपके टी पर जो भी QR कोड दिखता है उसे स्केन करना होता है आपको कुछ ही नहीं करना जस्ट डिवाइस पर क्लिक करना है और यह जो साइन है आपके टीव में हो जाएगा तो देखिए यहां पर सारी चीज़े फिल आप होके आती है तो उससे भी आसाने वाले से यह वाला बेटर है अगर आप इसे वाले से कंपेर करते हो तो